Royal Swedish Academy of Science ने सोमवार को कहा कि अमेरिकी अर्थशास्त्रियों Paul Milgrom और Robert Wilson को नीलामी के सिद्धांत में योगदान के लिए अर्थशास्त्र में 2020 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। मिलग्राम और विल्सन, जो कैलिफ़ोर्निया में स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में दोनों प्रोफेसर हैं, को सैद्धांतिक खोजों के लिए मान्यता दी गई थी, जो नीलामी के काम को बेहतर बनाती थीं। Royal Swedish Academy of Science के अनुसार उन्होंने वस्तुओं और सेवाओं के लिए नीलामी के प्रारूप भी तैयार किए हैं, जो पारंपरिक तरीके से बेच, बेचना मुश्किल है, जैसा कि आधुनिक आवृत्तियाँ। पुरस्कार समिति के अध्यक्ष पीटर फ्रेडरिक्सन ने बताया, अपने बयान में कहा, आर्थिक विज्ञान इस साल के लॉरेट्स ने मौलिक सिद्धांत के साथ शुरुआत की और बाद में उनके परिणामों का उपयोग व्यवहारिक अनुप्रयोगों में किया, जो वैश्विक स्तर पर फैल गए हैं। उनकी खोजों से समाज को बहुत लाभ होता है। Royal Swedish Academy of Science के अनुसार अर्थशास्त्रियों ने एक विक्रेता की ओर से कई परस्पर संबंधित वस्तुओं की नीलामी के लिए नए प्रारूपों का आविष्कार किया, जो कि समाज के लिए अच्छा काम करने के बजाय प्रेरित किया कि वह अधिकतम मूल्य प्राप्त कर सकें। 1994 में 1994 में अमेरिकी अधिकारियों ने रेडियो स्पेक्ट्रम के बैंड को बेचने के लिए अपने एक प्रारूप का प्रयोग किया। ऐसा करने से यह सुनिश्चित कर, करने में मदद मिली कि करदाता रेडियो फ्रीक्वेंसी की बिक्री से लाभान्वित हो रहे थे, जो सरकार के स्वामित्व में थे, लेकिन मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर के लिए भारी मूल्य थे। अर्थशास्त्र के लिए पुरस्कार को आधिकारिक रूप से आर्थिक science में स्वेरिजेस रिक्सबैंक प्राइज के रूप में जाना जाता है। यह स्वीडन के केंद्रीय बैंक द्वारा स्थापित किया गया था और 1969 से उद्योगपति अल्फ्रेड नोबेल की याद में सम्मानित किया गया है।